तो क्या आप लोग भी अपनी जुबां को केसरी करते हैं या नहीं करते हैं? तो ये वीडियो जो जुबां <laughs> अपनी केसरी करते हैं उन लोग के लिए भी है और जो अपनी जुबां को केसरी नहीं करते हैं उन लोग के लिए भी है। दोनों के काम आएगी, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो बिना किसी देरी के जल्दी से दबते हुए वीडियो को मैं आगे बढ़ते हैं। देखो यार, आजकल खैनी, पान, गुटखा, तंबाकू, बीड़ी पत्ती ये वो काफ़ी चलन में है। बहुत सारे यूथ इसकी गिरफ्त में हैं, बहुत सारे एजेड लोग भी हैं। मतलब काफ़ी एक पूरा मतलब एक एज फैक्टर देखेंगे तो छोटी सी छोटी उम्र के लोग से बड़े से बड़े उम्र के लोग गुटखा उटका इस टाइप की सभी चीज़ों का उपयोग करते हैं। कोई लोग गुटखा कर रहे हैं, कोई लोग मंजन कर रहे हैं, जैसे गुड़ाखू कर रहे हैं, नस घिस रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कहीं ना कहीं इससे क्या होता है, हम कर तो रहे हैं, हालांकि ये सब चीज़ है तो बुरी ही, लेकिन अब आदत है, कर रहे हैं तो कर रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि हमारे दांत तो ख़राब होते ही हैं, मतलब उसका कलर तो फेड हो ही जाता है, कोई रेड हो जाता है, कोई अजीब सा पीलापन आ जाता है, मतलब बहुत ख़राब दिखने लग जाते हैं। इसके साथ ही हमारे मुंह के अंदर, हमारे दांतों में, हमारे मसूड़ों में बहुत सारी तकलीफ आने लग जाती है, है ना। लाइक आपके मसूड़े से खून निकलने लगेगा, आपके इधर या इधर अंदर में कट जैसा लग जाएगा, या फिर आपके मसूड़ों में सूजन हो जाएगी, दांत अंदर से सड़ने लगेंगे, है ना। ठंडा गर्म यदि ले रहे हैं तो स-, मतलब सेंसिटिविटी हो जाएगी, teeth की सेंसिटिविटी हो जाएगी। एकदम ठंडा पानी पियेंगे तो दर्द देगा, गर्म पानी लेंगे, गर्म चाय पियेंगे तो दर्द देगा। मतलब बहुत सारी तकलीफें। कई लोगों के मुंह से इतनी गंदी और इतनी सुगंधित वाली स्मेल आती है कि आप उससे बात कर रहे हैं और कहीं रब से आया ना, ओहो, आदमी ना मचल जाता है, लेकिन उसके सामने लेके रिस्पेक्ट के लिए उसको बोल नहीं पाता है। बहुत हम लोग अपने यार दोस्तों को भले बोल भी देते हैं, यार तेरा मुंह बड़ा बस्सा रहा है, लेकिन तमाम तरह की दिक्कतें आती है। जैसे मेन चीज़ है गुटखा। गुटखा ऐसा है कि मतलब अब जो गुटखा खाता है ना, जब तक वो पाउच खा के, है ना, दो चार बार पच पिच पच पिच ना मारे, उसको चगल के अच्छे से मतलब दो चार बार ना दे देना, तो उसके आत्मा, हृदय, आ-, अंतरात्मा को ना सुकून नहीं मिलता है। ये फैक्ट है। हालांकि इन सभी चीज़ों से बचना चाहिए, ये बहुत गलत चीज़ है, ये आपके बॉडी को बहुत हार्म करती है। लेकिन अब देखिए, अगर आप बहुत अच्छा, मैं आपको एक मंजन बता रहा हूँ, देखो आप बहुत सारे पेस्ट वेस्ट ये वो दुनियादारी सब कर लिए हो, ठीक है, और आप शायद बहुत लोग ये जो वीडियो को देख रहे हैं तो बहुत सारे लोग इस मंजन को जान भी रहे होंगे। तो ये मंजन जो है ना, बहुत तगड़ा मंजन है यार। इसका मतलब ना, आ, ऐसा आप कह लो कि ये भले पाउडर फॉर्म में है, लेकिन ना इसका जो इफ़ेक्ट है ना भाई साहब, बहुत ताबड़तोड़ है। आप एक बार अगर कर लोगे ना, मैं पहले ना एक डब्बा लेके आया था, मैं आपको बताने के लिए, देखो ये ना, ये खाली भी है, बहुत मतलब थोड़ा सा बचा है, दिखा भी देता हूँ आपको, थोड़ा सा बचा है इसमें, एकदम हल्का सा है। तो मैं पहले एक, एक, एक पैकेट लेके आया, मतलब एक बार इसको ट्राई करके देखता हूँ। लेकिन ट्राई करने के बाद इतना अच्छा लगा ना, इतना फ्रेश लगता है, इतना अच्छा लगता है। आप समझिए आपके दांत में, आपके मुंह में थोड़ी बहुत भी समस्या है ना, आपको लग रहा है कि आपके दांत में दर्द है, आपको ऐसा लग रहा है कि आप आपका दांत अंदर ही अंदर सड़ रहा है या मसूड़ों में कहीं भी पस बन रहा है, कुछ हो रहा है या मुंह से एकदम स्मेल आ रही है, आप कुछ मत करो यार, आप दुनिया भर का ये वो फलाना ढिकाना, आप एक बार ना Surya manjan को ट्राई करके देखो। जैसे आप इसको ट्राई करने लगोगे ना, आप इफेक्ट इसका ना एकदम मतलब ना अगले दिन से ही महसूस करने लग जाओगे। अरे यार मतलब मेरा कई बार ऐसा होता है कि कई लोग जो गुटखा खाते हैं ना, सुपारी खाते खाते कंकड़ आ जाते हैं छोटे छोटे छोटे, तो ना वो चबा जाता है, तो उसके बाद ना वहाँ पर जो teeth होता है ना वो डैमेज हो जाता है। उसके बाद हम यहाँ से कुछ भी खाएंगे या इधर से जहाँ जो दांत डैमेज है वहाँ पर चाबने में ना वो काफ़ी दर्द देता है, तो वो उसको बोलते हैं सेंसिटिविटी। तो वो ना फिर काफ़ी दिन रहती है, कहीं एकदम मतलब लगातार खून आता है, ब्लड आता है, पस आता है, और कई का भाई साहब मुंह तो इतना गंदा बस आता है, हम्म, बात ही नहीं कर पाओगे, आगे बढ़ने का तो सोचो ही मत, <laughs> है ना। तो आप क्या करो, इस एक बार इस मंजन को ट्राई करो। एक से एक बहुत से अच्छे अच्छे toothpaste आपने किए हैं, कई सारे आपने मंजन किया है, बहुत सारे आपने प्लाक्स लेके किए हो, तो कुछ नहीं, आप एक बार इसे ट्राई करो, बहुत महंगा नहीं आता है। ये मैं अभी नया फिर लेके आया हूँ, है ना। ये छोटा सा है, 40 ग्राम का ये बॉक्स है और ये 45 इसकी एमआरपी है, लेकिन 40 रुपीज़ पड़ता है। और ये कोई ऐसा नहीं कि मेडिकल में जाना है, कोई बहुत खोजना है, आयुर्वेदिक दुकान में जाना है, ऐसा कुछ नहीं है। आप किसी भी अच्छे किराने दुकान, आपके लोकल एरिया में कोई भी अच्छी किराना दुकान है, वहाँ जाओगे और बोलोगे भाई साहब Surya manjan दीजिए, आपको ईजिली ये अवेलेबल हो जाएगा। तो जब मैं इसको यूज़ किया ना तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, और करने के बाद जो फ्रेशनेस मिलती है ना, और छोटी-मोटी तो जो प्रॉब्लम रहती है, कितना भी आप मंजन कर लो, कितना भी ब्रश कर लो, कुछ भी कर लो यार, कहीं ना कहीं ना खाना अगल-बगल में घुस के छुपा बैठा ही रहता है। फिर वो चाहे धनिया हो, फिर वो चाहे रेशा हो, फिर वो अचार का लंबा वाला धागा हो, या कुछ भी हो सकता है, फंसा तो रहता ही है। अब फिर वो काड़ी ले लोगे, कुटुर कुटुर करोगे तो उससे क्या होता है ना, फिर गैपिंग बढ़ती है। उस समय तो निकल जाता है, लेकिन आप उस अपने दांत को काड़ी अल्पिन से करेंगे तो आपका क्या है ना, वहाँ पे वहाँ पे गैप बनना चालू हो जाएगा। और वो गैप आप तय मानिए कि अभी तो आपका वो निकल गया, लेकिन ना बाद में वो जो है ना, वो गैप में और गैप फैलते जाएगा, फैलते जाएगा, फैलते जाएगा, और आप जो भी खा रहे हैं, जो भी कर रहे हैं ना, वो वहीं जाके इकट्ठा होगा और वहीं से सड़ते जाएगा, सड़ते जाएगा, और इतनी शानदार सुगंध देगा। आप जब किसी से बात करेंगे इतनी अच्छी फ्रेगनेंस देगा कि खुशबू ऐसी कि दीवाना बना दे, आपको ये कहने पे मजबूर हो जाओगे। तो ऐसी शर्मिंदगी से बचने के लिए आप ध्यान रखें, मुंह बहुत ज़रूरी हिस्सा है, इसी से आप बोल रहे हैं, आपकी स्माइल, आपके tooth का। अच्छा दूसरी चीज़ ना, ये Surya manjan दांतों में बहुत अच्छा चमक भी ले आता है। जो अपन विजिबल वाइट वाइट बहुत सारे पेस्ट वेस्ट आ गए ना, बहुत महंगे महंगे, कुछ नहीं भाई साहब, इसको निकालो, कुछ नहीं करना है, आप ब्रश ले लो, ब्रश से ऐसे ऐसे करो या उंगली से करो, आपको teeth पे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद चारों तरफ अच्छे से आप अप्लाई कर लिए, मसूड़े वसूड़े चारों तरफ ऊपर नीचे सब लगा लिए और कुछ नहीं, अब बैठ जाओ। बैठ जाओगे ना थोड़ा चरका लगेगा, मस्त तीखा तीखा हल्का हल्का मिर्च अलग से लेते हैं ना तड़का फ्राई, उसी टाइप का हल्का मिर्च लगेगा। कुछ नहीं, वो दो, दो दस सेकंड या पंद्रह सेकंड या बीस सेकंड के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीखा हल्का सा लगेगा। आप उसको कर लो, मुंह में रख लिए। अब आप मुंह को बंद करके बैठ जाओ और देखना आपका धीरे धीरे अंदर से सलाइवा निकलते जाएगा। उस सलाइवा को आपको गोल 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 इधर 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 मतलब खिलाना है। कभी इधर खिला लिए, कभी इधर खिला लिए, उसको खिलाते जाइए और पाँच मिनट छः मिनट आप उसको रख लीजिए। वो पूरा एक मतलब ना टेक्सचर बन जाएगा। उसके बाद आप उसको बेसिन में थूक दीजिए और कुल्ला कीजिए, दो तीन बार अच्छे से मुंह को धोइए, आके बेड में बैठिए, गहरी सांस लीजिए, आपको इतना फ्रेश लगेगा ना। अब देखो यार, इसका ऐसा कोई टाइम नहीं है, आपको सुबह करना है सुबह कर लो, दोपहर करना है दोपहर कर लो, शाम को करना है शाम के कर लो, रात के करना है रात के कर लो। वैसे रात के करोगे तो बहुत अच्छा है, खाना खा लिए, सब चीज़ खा लिए, अगर आप गुटखा भी खाते हो तो गुटखा उटका फंसा लिए, जो भी थूक थाक दिए दो तीन चार बार जैसा भी जो करना कर लिए, उसके बाद इसको किए और सो गए। आपका देखना मुँह एकदम ना फ्रेश लगेगा, सुबह उठोगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। तो आप, मैं ऐसे कोई टाइमिंग से तो नहीं किया हूँ, हाँ मेरे को जब मन करता है मैं कर लेता हूँ, लेकिन हाँ पेस्ट जितना वाइट नहीं करता है अपने दांतों को, ठीक है, पेस्ट जितना ठीक नहीं करता है दुनियादारी ये वो, मैं बहुत सारे पेस्ट करके देख लिया हूँ, मैं हर बार पेस्ट बदलता हूँ, कभी ये कभी वो, नाम नहीं लूँगा, हालांकि ये है ना पब्लिक प्लेटफॉर्म है, किसी ब्रांड का नाम नहीं लेना चाहिए, लेकिन भाई साहब Surya manjan जैसा मंजन ना मेरे को कोई नहीं लगा। अरे यार अगर इसका पेस्ट आ जाए ना, आग लगा देगा मार्केट में, आग लगा देगा। अब इतना तारीफ कर रहा हूँ, वैसे भी मैं जान भी नहीं रहा हूँ भाई ये कौन सी कंपनी, सिर्फ सूर्य दंत मंजन लिखा है, इसको बनाता कौन है। अब यार खोजने में ना बहुत टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी क्या है, एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट था। आप, आपके कहीं भी लोकल एरिया में कहीं भी कोई भी अच्छी दुकान में ये आपको मिल जाएगा, आप इसको करो और एक बार कमेंट में बता देना अगर आपका दिल करे, और नहीं बताना है मेरे को तो मत बताइएगा, किसी और को बताना होगा तो बता दीजिए। आप करेंगे ना आपको फ़र्क दिखेगा, आपका दर्द ठीक होने लग जाएगा, आपके मसूड़े ठीक होने लग जाएंगे। आप देखेंगे कि आपके मुंह से जो गंदी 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 बहुत अच्छी अच्छी इत्र की खुशबू आ रही है, जिसको लोग सूंघ के सेंट लेके आपको कुछ कह नहीं पा रहे हैं, लेकिन उनके एक्सप्रेशंस बदल जाते हैं। आप देखेंगे कि अब उनके भी एक्सप्रेशन ठीक होने लगे हैं, आपको फील होने लगेगा अपने अंदर में कि हाँ यार अभी मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो प्लीज़ ट्राई करो, आप एक बार ट्राई करो यार। चालीस रुपये भाई, चालीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये का तो गुटखा खा देते हो, थूक देते हो। अरे भाई जी और नहीं भी खाते हो गुटखा ना, आपके घर में भी किसी को भी मुंह से रिलेटेड, दांत से रिलेटेड, मसूड़ों से रिलेटेड अगर तकलीफ है, आपके घर में कोई भी है, तो आप उसको ये मंजन एज अ गिफ्ट दे दो। बहुत अच्छा गिफ्ट है। वो एक हफ्ता कर लेगा, दस दिन कर लेगा ना, तो फिर आपको दुआएं देगा, पूछेगा यार तूने क्या चीज़ ला के दिया भाई। चाहे फिर वो आपकी मम्मी हो कि सिस्टर हो, कोई भी हो, दादी हो, दादा हो, नाना हो, नानी हो, चाचा हो, चाची हो, एक्स वाई जेड, अमका ढमका जो भी हो, आप दे दो उसको। चालीस रुपए का है, बहुत बड़ा चीज़ नहीं है यार। एक प्लेट नाश्ता नहीं आता पचास रुपए में आजकल नाश्ता मिलता है ठीक टाइप, छोले भटूरे अगर स्ट्रीट फूड भी खाओगे तो। एक बार ट्राई करो, नहीं मज़ा आया तो किसी को दान दे देना, उसका भला हो जाएगा। अगर आप बोलोगे मेरे को चुचुर लगा है, इसमें कोई फ्लेवर नहीं है, इसमें वेनिला नहीं है, इसमें चॉकलेट नहीं है, उन लोगों के लिए नहीं है। आप इसको करोगे थोड़ा सा चरका लगेगा, लेकिन आप देखना वो चरके सह लोगे। पाँच मिनट बाद जब उसको कुल्ला करके धोगे ना, सांस लेने में आपको जो आनंद। तो अब देखो यार, जो गुटखा खा रहे हैं आदि अनादि काल से चली आ रही परंपरा ये जो निभा रहे हैं वो बंद तो नहीं करेंगे, हालांकि बंद कर देना चाहिए, इससे दूर हो जाना चाहिए, किसी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। लेकिन अब जो कर रहे हैं और कोई नहीं भी कर रहा है, अगर उनको दुनिया भर की समस्या आ रही है mouth से रिलेटेड, teeth से रिलेटेड, उनके मसूड़ों से रिलेटेड, तो एकदम अच्छा है, आप उपयोग करो। कोई दवा लेने की ज़रूरत नहीं, कोई इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं, कोई दुनिया भर का खर्च करने की ज़रूरत नहीं। चालीस रुपये लाओ, आपका आराम से एक महीना चल जाएगा, दांत आपका ठीक हो जाएगा। आप पाओगे अचानक से, अरे यार मेरा दांत तो साफ दिख रहा है, वाई। मेरे एक आध फ्रेंड तो ये भी, अरे भाई तू क्या आजकल हार्पिक हार्पिक घस रहा है क्या, ऐसा भी बोल सकते हैं। बता देना भाई, खाओ आप भी, तुम भी Surya manjan करो, अपने घर में भी कराओ और करके देखो, नहीं जमे नहीं करे, चुच्चू लगे, चरका लगे, कुछ लगे तो किसी और को दे दो, उसका भला हो जाएगा, है ना। क्योंकि ये तो पाउडर फॉर्म में है, मतलब ऐसा नहीं कि कोई टच कर दिया, किसी का दांत ही लग गया, मुंह लग गया तो जूठा हो गया, ऐसा नहीं है। सीधा सीधा ऐसे लेना है, ब्रश उठाना है, ब्रश से करना है, और कोई ब्रश से नहीं करना चाहता, किसी के दांत ऐसे बाहर निकला हुआ है तो भी अच्छा है, उंगली साफ करते जाएंगे ना, दबा दबा के, दबा दबा के, तो जितना यूज़, ऐसा मैंने सुना है कि जितना यूज़ मतलब उसमें मदद आपके दांत के ब्रशेस करते हैं ना, तो उंगली भी आपकी उतनी सहायता करती है दांतों को दबाने के लिए, है ना। एक बार ट्राई करो, बताना, बहुत मज़ा आया मेरे को करके। मैं दूसरा डब्बा ले आया हूँ, हो सकता है तीसरा भी लाऊंगा, चौथा भी लाऊंगा, पांचवा भी लाऊंगा, और पता नहीं जब तक इस दुनिया में है तो हम ये मंजन करते रहेंगे और अपने आसपास जान चित परिचित को बता बताएंगे भी कि भैया कर लो। मैंने एक दो लोग को बताया, कई के दांत में दर्द था, मसूड़ों में दर्द था, वो ठीक हो गया, अच्छा लगा। <laughs> उन्होंने फ़ोन किया, thank you बोला। अरे भाई पहले बता देते, मैं बोला मेरे को भी नहीं पता था, ये तो काफ़ी पुराना मंजन है, लेकिन ना इसकी एडवर्टाइजिंग है, ना ब्रांडिंग है ऐसी कुछ ज़्यादा, ना पेपर वेपर में आता है, ना टीवी के चैनल वैनल में, मैंने तो कभी नहीं देखा, किसी ने देखा होगा तो नहीं पता, इसलिए लोगों को पता नहीं है। जिन लोगों को पता है वो इसका यूज़ कर रहे हैं।
और अब आप लोग को भी पता चल गया है, एक बार आप ट्राई करो, फिर जुबा केसरी करो, मत करो, छोड़ दो, वो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन दांत चमकेंगे, दर्द नहीं रहेगा, सेंसिटिविटी हट जाएगी, मसूड़ों में सूजन ख़त्म हो जाएगी, मसूड़ों से खून निकलना बंद हो जाएगा। और सबसे बड़ी चीज़, आपके मुंह से आने वाली इत्र की मनमोहक खुशबू जो लोगों को दीवाना बना देती है, वो भी देखेंगे धीरे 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 ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।